दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं कि घर बैठे दोस्तों अब अपना Aadhar card में मोबाइल नंबर कैसे लिंक कर सकते हो। दोस्तों यहां पे बुक अपॉइंटमेंट नहीं करने वाला हूं, ना ही दोस्तों कोई भी तरीका बताने वाला हूं, आपको सीधे बताऊंगा कि आपके मोबाइल नंबर कैसे लिंक कर सकते हो अपने Aadhar कार्ड में, वो भी दोस्तों घर बैठे बिल्कुल यहाँ पे ईजी तरीके से सब कुछ बताऊँगा वीडियो में, तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, या और दोस्तों यहाँ पे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया हूं, लिंक पे दोस्तों जैसा ही क्लिक करोगे तो आपको इस पोर्टल पे आ जाओगे। जैसे यहाँ पे दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोग अभी ही कमेंट कर देंगे कि भाई नहीं होता है इस पोर्टल से, तो मैं आपको उसको क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे बहुत नया अपडेट ला चुका है। पहले दोस्तों नहीं हो रहा तो उसको अपग्रेड कर दिया गया, यहाँ पे नया सिस्टम जोड़ दिया गया है। अब दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको घर बैठे अपने Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक करने का इजी तरीके से प्रोसेस कर दिया है। अब दोस्तों जैसा ही वीडियो को डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। आपको दोस्तों स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे करना है, एक ऑप्शन आ जाता है, ध्यान से देखिएगा, आधार मोबाइल अपडेट। इसी पे आप दोस्तों आपको टिक कर देना है इस टाइप से। जैसा ही टिक करोगे तो आपको इस टाइप से घूमेगा, तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। उसके बाद दोस्तों इस टाइप से कुछ फॉर्म फिलअप करना पड़ता है। सबसे पहले यहाँ पे मिस्टर हो या तो मिस हो, अगर लड़का हो तो यहाँ पे मिस्टर, लड़की हो तो मिस, इस टाइप से यहाँ पे भर देना है। जैसे यहाँ पे देखते हो सब कुछ डिटेल में बता रहा हूँ, तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लास्ट में कुछ जरूरी सूचना भी बताऊंगा, तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। उसके बाद आपका फर्स्ट नेम यहाँ पे भरना है, लास्ट नेम यहाँ पे भरना है, जो भी मोबाइल नंबर आप लिंक करना चाहते हो उसको भरना है, ईमेल आईडी जो भी लिंक करना चाहते हो उसको, उसका जो भी आपके Aadhar कार्ड में एड्रेस है उसको भर देना है, एड्रेस 1 एड्रेस 2 यहाँ पे भर देना है। उसको दोस्तों यहाँ पे पोस्ट ऑफिस भर देना है आपका, यानी कि पिन कोड का, आपका दोस्तों नियरेस्ट पिन कोड जो भी है उसको भरना है। ऑटोमेटिक दोस्तों यहाँ पे नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट हो जाएगा जहाँ भी आधार सेंटर है। उसके बाद दोस्तों चलिए मैं ये सारी भर लेता हूँ, उसको अगला जानकारी आपको बताता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैं पिन कोड, चलिए मैं फटाफट से भर लेता हूँ। पिन कोड दोस्तों जैसे ही आप भरोगे तो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस आ जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैं रांची से हूँ तो रांची का पोस्ट ऑफिस का यानी कि पिन कोड डाल दिया, तो दोस्तों आपके नियरेस्ट यानी कि नज़दीक में जितने भी पोस्ट ऑफिस है ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। तो चलिए मैं उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस टाइप से दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेना है, तो ऑटोमेटिक आपका आधार सेंटर जहाँ पर भी है, जहाँ लिंक होता है, ऑटोमेटिक यहाँ पर सब कुछ फिलअप हो जाएगा। इसी टाइप से आपके दोस्तों नियरेस्ट जो भी पिन कोड है उसको भर देना अपने एरिया का। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या किसके लिए आप रिक्वेस्ट करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको लिख देना है mobile number link in Aadhaar लिख देना है, इन आधार, यहाँ पे इस टाइप से आधार लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी कैप्चर कोड दिख रहा है उसको फटाफट से यहाँ पे भर देना है। उसको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट से भर लेता हूँ।
अब दोस्तों देख सकते हो सब कुछ मैं भर दिया। उसका दोस्तों सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे दोस्तों जैसा ही आप क्लिक करोगे तो आपका रिक्वेस्ट लग जाएगा और पोस्ट ऑफिस में चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके नज़दीकी जो भी आपका aadhar card me mobile number link करता है उसको दोस्तों आपके पोस्टमैन के तरफ से ऑर्डर दे दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो भी एजेंट है aadhar एजेंट, वो दोस्तों आपके एड्रेस पे घर पे आके आपका दोस्तों aadhar में mobile number link कर जाएगा। जैसा दोस्तों यहाँ पे देख भी सकते हो कि आपने सबमिट कर दिया यहाँ पे सक्सेसफुल तरीके से। उसके बाद दोस्तों इस टाइप से thank you for receiving your submission यानी कि रिसीव हो चुका है, इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद आपका रिक्वेस्ट यानी कि पोस्ट ऑफिस में चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों पोस्टमैन आपके नज़दीक में जो भी aadhar सुधार करता है या तो aadhar अपडेट करता है उस एजेंट को यानी कि aadhar एजेंट को दोस्तों वहाँ पर रिक्वेस्ट डाल देगा। उसको आपके घर पे आके दोस्तों आपके aadhar card में mobile number link कर देगा। तो इस टाइप से यहाँ पे नया प्रोसेस आ चुका है, यहाँ पे सब कुछ हो रहा है। आपके घर के तक में दोस्तों जो भी एजेंट रहेगा aadhar एजेंट, वो आपके घर में आएगा और आपका aadhar नंबर में यानी कि mobile number link कर देगा। उसका दोस्तों जो भी लीगल पेमेंट रहेगा यानी कि 50 से 60 रुपये जो भी पेमेंट करता है वो दोस्तों आपको देना पड़ेगा। उसके बाद आप घर बैठे यहाँ पे लिंक कर सकते हो। तो दोस्तों इस टाइप से नया तरीका आ चुका है, अब आप घर बैठे अपने aadhar card में mobile number link कर सकते हो। आप दोस्तों एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है। अभी यहाँ पे नया प्रोसेस आ चुका है, जैसा ही लिंक हो जाता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से ज़रूर कमेंट कर देना। तो दोस्तों इस वीडियो में यही चीज़ आपको जानकारी बताना था। जानकारी अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।